आपके अपने डीजे सर कोचिंग क्लासेस सर मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसे कि हमारी साइंस की एमसीक्यू की क्लास चल रही है, हमारी जो अगली क्लास हुई थी वो यहाँ तक हुई थी, इस क्लास को हम आगे बढ़ाते हैं और आपने उस क्लास को बहुत पसंद किया, इसलिए मैं ये सेकंड क्लास भी आपको उपलब्ध करा रहा हूँ। तो आज की क्लास को अपन स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। आप लोगों के लिए मैंने ये क्वेश्चन छोड़ा था और इसमें बोला था कि कमेंट में आपको आंसर देना है, तो आप बहुत सारे साथियों ने इसका आंसर दिया है। तो देखते हैं हम अगला, केंद्रिका उपस्थित होती है। क्वेश्चन ये है कि केंद्रिका उपस्थित होती है कोशिका द्रव में। पहला जो ऑप्शन है वो है कोशिका द्रव में, सेकंड जो ऑप्शन है वो है रसधानी में, और तीसरा ऑप्शन है केंद्रक द्रव में, और चौथा ऑप्शन है गुणसूत्र बिंदु पर। ये क्वेश्चन बहुत ही क्या है, इंपॉर्टेंट है, आपके हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसका जो आंसर है साथियों वो है कोशिका द्रव में। क्या होता है दोस्तों, एक आपकी क्या है, कोशिका है, कोशिका के अंदर केंद्रक रहता है दोस्तों, और केंद्रक के अंदर क्या रहता है दोस्तों, तो केंद्रक के अंदर केंद्रिका रहती है। क्या रहती है, केंद्रिका। तो हमारा जो क्वेश्चन था वो यही था कि जो केंद्रिका है वो कहां पर रहती है। तो केंद्रिका दोस्तों यहां पर रहती है केंद्रक के अंदर, मतलब केंद्रक द्रव में। इस वाले हिस्से को बोलेंगे ये क्या है, ये दोस्तों केंद्रक द्रव है। क्या है ये, केंद्रक द्रव्य है दोस्तों। तो केंद्रक के अंदर केंद्रक द्रव में केंद्रिका रहती है, उपस्थित होती। अगले प्रश्न को देखते हैं हम और चलते हैं। कोशिका में राइबोसोम के प्रकार होते हैं, मतलब कोशिका में राइबोसोम कितने प्रकार के होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों पहला ऑप्शन है एक प्रकार के होते हैं क्या, दूसरा ऑप्शन है दोस्तों तीन प्रकार के होते हैं, या पांच प्रकार के होते हैं, या सात प्रकार के होते हैं। तो देखते हैं, तो राइबोसोम जो होते हैं दोस्तों, थोड़ा एरर है इस क्वेश्चन में, तो दोस्तों दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं सत्तर एस और एक होते हैं दोस्त अस्सी एस। तो कोशिका भी दो प्रकार की होती है दोस्त, एक होती है प्रोकैरियोटिक कोशिका। इसमें जो इसमें जो राइबोसोम होते हैं वो सत्तर प्रकार के होते हैं और एक होती है यूरेकैरियोटिक कोशिका। इसमें जो राइबोसोम होते हैं दोस्तों वो अस्सी प्रकार के होते हैं। ये बात आपको ध्यान में रखना है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सब। अगला क्वेश्चन पर अपन चलते हैं और देखते हैं किसने जीव द्रव्य को जीवन का भौतिक आधार बोला। किसने जीव द्रव्य को जीवन का भौतिक आधार बोला है दोस्तों? तो ये कौन थे? रॉबर्ट ब्राउन है क्या, पुरकिंजे है क्या, या एक्सेल है? तो किसने बोला दोस्तों? एक्सले ने जीव द्रव्य को जीवन का भौतिक आधार बोला है। ये बात आपको ध्यान में रखना है। अगले प्रश्न पर हम चलते हैं। अगला है, कोशिका भित्ति बनी होती है। कोशिका भित्ति बनी होती है। अगला क्वेश्चन बहुत ही क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो कोशिका भित्ति बनी होती है सेलुलोज की, प्रोटीन की, लिपिड की या फास्फोलिपिड की। कोशिका भित्ति, मैंने आपको जो कोशिका वाला टॉपिक पढ़ाया था उसमें मैंने आपको एक एक बताया था क्या होती है कोशिका भित्ति, क्या होती है और कोशिका झिल्ली क्या होती है। तो देखते हैं दोस्तों, सबसे पहले ये देखते हैं जो कोशिका भित्ति होती है आपकी, कोशिका जो भित्ति होती है दोस्तों उसको बोला जाता है सेल वॉल। ये हमारी पादप कोशिकाओं में पाई जाती है, पादप सेल में पाई जाती, पादप कोशिका प्लांट सेल में पाई जाती है दोस्तों। इसमें पाई जाती है। ये जो बनी होती है वो दोस्तों सेलुलोज की बनी होती है, इसकी बनी होती है कोशिका भित्ति। तो हमारा जो ऑप्शन है वो दोस्तों ये होगा। अगला क्वेश्चन पर जाते हैं हम। अगला है, पुष्प की पंखुड़ियों का रंग किसकी, इसकी उपस्थिति कारण होता। पुष्प की जो पंखुड़ियां होती है उसका जो रंग होता है वो किसके कारण होता है, किसके कारण होता है? तो पहला है क्रोमोप्लास्ट, दूसरा लूकोप्लास्ट, तीसरा क्लोरोप्लास्ट और चौथा है इलायोप्लास्ट। तो इसका आंसर दोस्तों ये नहीं है। इसने क्या पूछा, इस, इस बात पर आपको ध्यान देना है, पुष्प की पंखुड़ियों का रंग होता है तो वो होता है दोस्तों क्रोमोप्लास्ट। क्या होता है? क्रोमोप्लास्ट। तो आप छोटी छोटी बातों पर आपको विशेष ध्यान देना है, छोटी सी गलती आपको एक नंबर से पीछे छोड़ देती है। अगला प्रश्न देखते हैं।
पत्तियों का हरा रंग इसकी उपस्थिति के कारण होता है। मतलब जो पत्तियां होती है उनका जो हरा रंग होता है वो किसकी उपस्थिति की वजह से होता है। तो देखते हैं दोस्तों, तो दोस्तों ये होता है, ये तो रंगीन होता है दोस्तों, लेकिन क्या बोला है इसमें, पत्तियों का रंग हरा होता है, तो ये होता है दोस्तों क्लोरोप्लास्ट के कारण। कौन सा? क्लोरो, ठीक है, जो होता है दोस्तों क्लोरोप्लास्ट। इसमें तो दोस्तों एक धातु पाई जाती है और उस धातु का जो नाम है वो है दोस्तों मैग्नीशियम। तो आपको ये बात भी ध्यान रखनी है कि क्लोरोप्लास्ट में एक धातु पाई जाती है और वो धातु कौन सी है दोस्तों, तो वो धातु है हमारी मैग्नीशियम। आपको एक बात और ध्यान रखनी है दोस्तों यहाँ पर कि आरबीसी, आरबीसी के हीमोग्लोबिन में, आरबीसी के हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु पाई जाती है, तो वहां पर जो धातु है वो है आपकी आयरन। कौन सी दोस्तों, तो वो है आपकी आयरन। तो ये बात भी आपको ध्यान रखनी है और ये बात भी आपको ध्यान में रखना है, दोनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न लेते हैं, कोशिकाओं की रोग प्रतिकारकों का उत्पादन करने के लिए जिम्मेदार कौन? दोस्तों ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूं, आपको कमेंट में इसके आंसर देना है। जिसमें मैंने जो रक्त जो टॉपिक पढ़ाया है उसके बारे में मैंने यहाँ पर इस क्वेश्चन के बारे में डिस्कस किया है। तो आगे हम बढ़ते हैं, इसका आंसर आपको कमेंट में बताना कि इसका आंसर क्या है। अगला है, कोशिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? कौन सा एक कथन सही नहीं है? नेगेटिव सेंस में पूछा गया दोस्तों कि कोशिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है। ऐसे क्वेश्चन को आपको विशेष ध्यान देने की क्या है जरूरत है। आजकल के जो एग्जाम है वो ऐसे ही क्वेश्चन आ रहे हैं। कोशिकाओं के आकार और, और आ माप विशिष्ट कार्य से संबंधित होते हैं, बिल्कुल ये राइट है। क्या पूछा है? सही नहीं है। कुछ कोशिकाओं के बदलते आकार होते हैं, ये गलत है। प्रत्येक कोशिका में निष्पादन की अपनी एक क्षमता होती, बिल्कुल ये भी सही है। सभी देह ऊतकों में एक ही प्रकार की कोशिका विद्यमान होती है। तो इसने गलत पूछा था दोस्तों कि कौन सा कथन गलत है, तो इसका जो आंसर होगा वो सेकंड वाला होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से सबसे बड़ा कोशिका का अंग कौन सा? इनमें से निम्नलिखित में से सबसे बड़ा कोशिका अंग क्या है? यहाँ पर ना तो आपसे जंतु कोशिका की बात की है, ना पादप कोशिका की बात की है, यहाँ पर दोनों को मिलाकर अंग पूछे गया कि सबसे बड़ा अंग कौन सा है। तो दोस्तों आप इसको क्लिक मत कर देना, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है और ये भी नहीं है, तो आपका जो आंसर है दोस्तों वो ये होगा। फर्स्ट वाला आपका क्या होगा दोस्तों, आंसर होगा। ऐसे क्वेश्चन को आपको विशेष ध्यान देने की जरूरत है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, कोशिका को एक निश्चित रूप प्रदान करती है। क्वेश्चन पर आपको ध्यान देने की जरूरत है कि कोशिका को एक निश्चित रूप या आकार प्रदान कौन करती है? आकार प्रदान कौन करती है? कोशिका भित्ति करती है, कोशिका झिल्ली है दोस्तों, सॉरी, कोशिका क्या है? कोशिका झिल्ली है, कोशिका क्या है? भित्ति है, और क्या है? केंद्रिका है, और क्या है? गोल्जी काया है। तो दोस्तों इसका आंसर आपको क्या लगाना है? तो दोस्तों इसको कोशिका जो भित्ति होती है वो दोस्तों कोशिका को एक निश्चित रूप प्रदान करती है। इस पर आपको ध्यान देने की क्या है जरूरत है। इसका ये वाला ऑप्शन मत लगा देना, बहुत बड़ी आपसे गलती हो जाएगी। कोशिका झिल्ली आप चलते आगे। एक कोशिका के नाभिक में प्रत्येक गुणसूत्र में क्या क्या होता है? एक कोशिका के नाभिक में, नाभिक मतलब केंद्र में, नाभिक क्या है? केंद्र में गुणसूत्र, एक कोशिका, एक कोशिका के नाभिक में प्रत्येक गुणसूत्र में क्या क्या होता है? प्रत्येक गुणसूत्र में क्या क्या होता है? तो दोस्तों आपको यहां दिया गया है एक अर्ध गुणसूत्र के संलग्न को दो गुणसूत्र बिंदु, ये नहीं है, तो इसका आंसर क्या है? ये है एक गुणसूत्र बिंदु से संलग्न दो अर्ध गुणसूत्र। तो दोस्तों ये है, थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं दोस्तों। ये आपकी कोशिका है, कोशिका के अंदर नाभिक होता है दोस्तों, और इसी नाभिक को आप क्या बोलोगे? इसी केंद्रक को, इसी केंद्रक को हम क्या कहते हैं दोस्तों? इसी केंद्रक को हम नाभिक कहते हैं दोस्तों, नाभिक, नाभिक। और इस, इसके अंदर एक जालिका होती है दोस्तों, इस जालिका को हम क्रोमेटिन जालिका कहते हैं दोस्तों। इस क्रोमेटिक जालिका के अंदर क्या रहता है दोस्तों? इस क्रोमेटिक जालिका के अंदर गुणसूत्र रहते हैं दोस्तों। इस गुणसूत्र के अंदर क्या रहते हैं दोस्तों? डीएनए रहते हैं। और इस डीएनए के अंदर क्या रहते हैं दोस्तों? जीन रहते हैं। तो ये सब पॉइंट आपको याद रखने हैं और आपकी नोटबुक में इनको लिखना भी है। अगले प्रश्न पर हम चलते हैं। कोशिका भित्ति होती है, कोशिका भित्ति होती है, कोशिका भित्ति होती, इसका आंसर भी आपको कमेंट में देना है। मैं देखना चाहता हूं कि आप लोग जो क्लासें चल रही है उनको आप कैसे पढ़ रहे हैं, तो इसका आंसर भी आपको कमेंट में बताना है। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, कोशिका, कोशिकाओं के विभाजन की प्रक्रिया में सही क्रम को अभिनिर्धारित कीजिए। मतलब जो कोशिकाओं के जो विभाजन होता है उनका जो क्रम होता है उसका हमको क्या करना, सही निर्धारण करना है कि कौन से क्रम, क्रम वाइज चलता है। तो कौन सा है? पहला होगा प्रोपेज, फिर होगा मेटाफेज, फिर होगा एनाफेज और फिर होगा टेलोफेज। तो कौन सा ऑप्शन लगाओगे आप? ये वाले ऑप्शन लगाओ। कोशिका विभाजन की मैराथन मैं आपके लिए लेके आऊंगा, ठीक है, तो उसमें आपको पूरा डिटेल से बताऊं। आगे देखते हैं, कोशिकाओं में जैविक क्रियाओं के लिए ऊर्जा प्राप्त की जाती है। कोशिकाओं में जैविक क्रियाओं के लिए ऊर्जा प्राप्त की जाती है, किस इकाई में ऊर्जा प्राप्त आप करते हैं? तो पहला है एटीपी से, पहला ऑप्शन है एटीपी से, दूसरा एडीपी से, तीसरा एएमपी से और चौथा है विटामिन। तो साथियों ये वाला गलत है, ये भी क्या है आपका गलत है, और ये भी क्या है आपका गलत है। ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन जो होगा ए, टी और पी। इसकी फुल फॉर्म आपको ध्यान रखना है दोस्तों, एडिनोसिन डाई फास्फेट होता है। इसकी फुल फॉर्म आपको ध्यान रखना है, ये होता है। ये क्या होता है? ये ये कोशिका, ये कोशिका की ऊर्जा मुद्रा भी कहते हैं इसे। कोशिका की ऊर्जा की क्या कहते हैं? मुद्रा भी कहते हैं दोस्तों। कोशिका के अंदर जो एनर्जी होती है उसकी जो इकाई होती है दोस्तों वो एटीपी ही होती है। इसके बारे में आपको ये दोनों पॉइंट आपको ध्यान में रखने हैं। अगले क्वेश्चन पर हम चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कोशिका द्रव्यीय कोशिका अंग को यूकेरियोटिक कोशिकाओं के भीतर प्रोकैरियोटिक कोशिका माना जाता है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, कोशिका के अंदर कोशिका। तो ये आपको विशेष आपको यहां से लेकर यहां तक की बात को आपको याद रखना है। पहला है सूत्रकणिका है क्या, दूसरा है दोस्तों गोल्जी काया है क्या, और चौथा है लाइसोसोम है क्या, या चौथा ऑप्शन ये आप क्या है। तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो दोस्तों ये है सूत्रकणिका। क्या है? सूत्रकणिका। इसको इंग्लिश में माइक्रोकॉन्ड्रिया भी कहा जाता है। इसके बारे में ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में हम देखते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर आपका क्या है, यहाँ पर आपका माइक्रो, यहाँ पर आपका माइक्रोकॉन्ड्रिया। तो इसके हम पॉइंट देख लेते हैं। इसे दोस्तों कोशिका का इंजन भी कहते हैं। कोशिका का क्या बोला जाता है? कोशिका का इंजन भी कहते हैं दोस्तों। इसे दोस्तों कोशिका का, कोशिका, कोशिका का क्या बोला जाता है दोस्तों? इसको श्वसन अंग भी कहते हैं। तीसरा है इसे कोशिका का, इसे कोशिका का ऊर्जा गृह भी कहते हैं दोस्त, इसे शक्ति गृह भी कहते हैं। क्या बोला जाता है? शक्ति गृह भी कहते हैं दोस्तों। इसे अगर हिंदी में बात करें तो इसे हिंदी में सूत्र कणिका भी कहते हैं दोस्त, सूत्र कणिका भी कहा जाता है। और एक इसका ये क्या है, ये एक इसका एक इंपॉर्टेंट है। और इसमें क्या होता है, इसमें ही दोस्तों इसका अगर कार्य की अगर बात करें, इसके कार्य की बात करें तो बेटा क्या यहाँ पर क्या है, भोजन का जो ऑक्सीकरण होता है वो यही होता है, भोजन का, या यहाँ पर लिख सकते हैं हम ग्लूकोज, और ग्लूकोज का जो फॉर्मूला होता है वो मेरे दोस्तों ये होता है। इसका जो ऑक्सीकरण होता है दोस्तों, ऑक्सीकरण वो माइटोकॉन्ड्रिया में ही होता है। आपको ये, ये कंसेप्ट भी याद रखना है। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का इंजन भी कहते हैं, कोशिका का श्वसन अंग भी कहते हैं, कोशिका का ऊर्जा गृह या शक्ति गृह भी कहते हैं, सूत्र कणिका भी बोला जाता है। इसका जो कार्य भोजन मतलब ग्लूकोज, इसका जो फॉर्मूला है वो six C six H twelve O six होता है। और जो ग्लूकोज का जो ऑक्सीकरण होता है वो दोस्तों माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ही होता है। और जो ऊर्जा होती है उसकी जो इकाई होती है दोस्तों वो अभी क्वेश्चन निकल कर गया एटीपी में मापी जाती है दोस्तों। किसमें मापी जाती है? एटीपी में मापी जाती है। तो जितने भी एग्जाम में जो पॉइंट आपसे पूछे जाते हैं उनके बारे में मैंने आपको बता दिया। आपका एक भी क्वेश्चन यहाँ से बाहर नहीं जाएगा। आपने यदि कोशिका की पूरी एमसीक्यू अगर क्लास आप स्टेप बाय स्टेप देखोगे। चलते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। कोशिका विभाजन निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया से होता है? मतलब कोशिका विभाजन निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया द्वारा होता है? आपको ये बात भी ध्यान रखना है कि कोशिका विभाजन निम्नलिखित में से किस प्रकार से होता है, तो वो है माइटोसिस। ये आपको ध्यान रखना। ये वाला ऑप्शन गलत है, ये भी गलत है दोस्तों, ये भी क्या है, गलत। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका अंग प्रोटीन संश्लेषण करता है? कोशिका के अंदर ऐसा कौन सा अंग है जो प्रोटीन संश्लेषण का काम आपको करता है? मैंने जो मेरी कोशिका की जो मैराथन क्लास थी उसमें मैंने आपको एक एक चीज डिटेल से और बहुत बारीक से आपको बताया। आपको देखना बहुत ही क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो देखते हैं हम, पहला है तो ये तो क्या होता है, ये तो शोषण का काम करता है, तो ये ऑप्शन अपना हो नहीं सकता है। गोल्जी कॉम्प्लेक्स अपना है नहीं, ये वाला ऑप्शन क्या है, राइबोसोम। क्या है दोस्तों, राइबोसोम है ये। इसके बारे में हम देखते हैं दोस्तों, तो ये कोशिका के अंदर अंतः प्रद्रव्य जालिका में, जालिका पर क्या रहता है, स्थित रहता है। ये बात भी आपको ध्यान रखना है। ये क्या करता है, ये दोस्तों प्रोटीन संश्लेषण, प्रोटीन संश्लेषण करता है। प्रोटीन, प्रोटीन का क्या करता है, संश्लेषण ये करता है। ये बात भी आपको क्या करना है, ध्यान रखना। दोनों बात क्या है आपको बहुत। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, अर्धसूत्री कोशिका विभाजन की किस अवस्था में सेंट्रोमियर का विभाजन होता है? सेंट्रोमियर का विभाजन होता है, इसका कौन सा होगा, एनाफेज। हमारा जो अभी टॉपिक चल रहा है मैराथन में वो cell चल रहा है। cell के बाद जैसे टॉपिक फिनिश होगा आपके लिए जो अगला टॉपिक होगा वो कोशिका विभाजन पर ही क्या होगा, आधारित होगा। इस टॉपिक को आपको देखना नहीं भूलना है। आगे चलते हैं। फोटो रेस्पी, फोटो रेस्पिरेशन निम्नलिखित में से क्या है, ये क्या है, तो इसको बोला जाता है माइटोकॉन्ड्रिया। अगला प्रश्न देखते हैं, लेगरहैंस द्वीप की कौन सी कोशिका इंसुलिन निकालती, स्रावित करती? तो ये क्या है, ये पाचन तंत्र से संबंधित प्रश्न है। तो हम देख लेते हैं अल्फा कोशिका है क्या, दूसरा देख लेते हैं बीटा कोशिका है क्या, तीसरा देख लेते हैं डेल्टा कोशिका है क्या, या फिर एफ कोशिका है, तो कौन सी निकालती दोस्तों, बीटा कोशिका निकालती। जो इंसुलिन होता है इससे कौन सा डायबिटीज होती है, मधुमेह रोग, रोग का क्या होता है, ये कारक होता है। अगला देखते हैं, कोशिकीय श्वसन किस में होता है? कोशिकीय जो शोषण होता है वो किसके अंदर होता है, किसके अंदर होता है? तो आपने ये पूरी क्लास देखी है तो आप 100% आंसर लगा दोगे, ये क्या है, माइक्रोकॉन्ड्रिया। तो यहां लिख लेते हैं हम माइक्रो माइटोकॉन्ड्रिया। इसे अगर हिंदी में बात करते हैं ये नाम भी बहुत आता है, सूत्र कणिका भी कहते हैं, सूत्र कणिका भी कहते हैं। इसे कोशिका का, कोशिका का इंजन भी कहते हैं। इसे, इसे कोशिका का ऊर्जा या शक्ति ग्रेवी कहते हैं। इसे अगला पॉइंट आपसे पूछा गया, इसे कोशिका का, इसे कोशिका का शोषण अंग भी कहते हैं। कोशिका का जो शोषण अंग है वो आपका यही है माइटोकॉन्ड्रिया। तो ये पूरे इंपॉर्टेंट है। सूतकणिका बोला जाता है, कोशिका का इंजन बोला जाता है, कोशिका का ऊर्जा गृह भी बोला जाता है और कोशिका का शोषण अंग भी बोला जाता है। अगले चलते हैं, ये है, ये आपकी अपनी कोचिंग का ऐप्स है, ये आपके लिए बहुत ही क्या है, यूजफुल है। इस ऐप को आप डाउनलोड कीजिए। आपको यहाँ जो हमारे जितने भी वैकेंसी चल रही है, उनके जितने भी सब्जेक्ट हैं, उनके यहाँ पर आपको टेस्ट, पूरे कंप्लीट टेस्ट मिलेंगे। हर सब्जेक्ट को, हर सब्जेक्ट का आपको तीन से चार हजार टेस्ट आपको उपलब्ध है। इसको यहाँ पर आप अपने मोबाइल में डाउनलोड कीजिए। Download DJ sir coaching classes Kota app आपके लिए बहुत ही क्या है, ये इंपॉर्टेंट है। आपको इस ऐप से आपको कोर्स के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी और जितने भी टेस्ट है वो आपको यहाँ पर मिलेंगे। मैं आपसे अलविदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।